हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज हम इस वीडियो में negativeenitities के बारे में बात करेंगे। आज हम इस वीडियो में ये देखेंगे कि negativeenitities कौन से कौन से टाइप्स के होते हैं और किस तरह से negativeenitities हमें अटैच हो सकते हैं। So different type of entities हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। ये वीडियो बनाने के पीछे सिर्फ मेरा एक ही रीज़न है, अवेयरनेस स्प्रेड करना है कि हमें अवेयर होना ज़रूरी है, नेगेटिव और पॉजिटिव ENTITIES में डिसर्न करना ज़रूरी है, हमें डिफरेंस पता होना चाहिए और ये negativeenitities को हमें उठाकर बाहर करना है। सो, क्योंकि अब तक हम एक लो वाइब्रेशन स्टेट में रहते आए थे, अब हम वाइब्रेशंस, एनर्जीज, फ्रीक्वेंसीज को समझ रहे हैं। हम ये जान चुके हैं कि जैसे ही हम अपने फ्रीक्वेंसी रेस करेंगे तो हमें negativeenitities से हम ऊपर उठ जाते हैं। और जब हम फिफ्थ डायमेंशन की भी बात करते हैं, हम फाइव डी स्पेस की बात करते हैं, वहां पर negativeenitities एग्जिस्ट नहीं करते हैं। सो, अब क्योंकि हम अवेयर हो रहे हैं, ये एक अवेयरनेस ज़रूरी है कि किस तरह से पोलैरिटी में हम एग्जिस्ट करते आए थे, नेगेटिव पॉजिटिव दोनों ही तरह के एंटिटी एग्जिस्ट करते हैं। तो वैसे ही हम कुछ negativeenitities के बारे में बात करेंगे कि कौन से टाइप के negativeenitities हो सकते हैं जो किसी पर्सन को अटैच कर सकते हैं। ENTITIES के लिए एनर्जी फूड है, जैसे हम खाना पीना खाते हैं हमें उनसे एनर्जी मिलती है, फूड से एनर्जी मिलती है। वैसे ENTITIES के लिए जो एनर्जी है वो है फूड। तो वो जब भी किसी पर्सन को, किसी ह्यूमन बीइंग को अटैच होते हैं तो उनको फूड मिलता है, एनर्जी मिलती है उनसे। सो नंबर वन जो रीज़न है जिसकी वजह से एंटिटी अटैचमेंट होते हैं वो है फियर, बिकॉज फियर का फ्रीक्वेंसी बहुत लो होता है। तो जब भी ये लो फ्रीक्वेंसी वाले इमोशंस चल रहे हैं, हम बार बार डर रहे हैं, फियर में आ रहे हैं, या बार बार अगर कोई ट्रिगर होता है तो उस टाइम पर उनका पेन बॉडी एक्टिवेट होता है। तो वो टाइम पर जो वाइब्रेशन होता है, फियर होता है, ऐसे टाइम पे एंटिटी मजा लेते हैं, ऐसे टाइम पे एंटिटी अटैच होते हैं। जो दूसरी एनर्जी है वो ENTITIES की जो फेवरेट है वो है सेक्सुअल एनर्जी। तो जब भी कोई पर्सन किसी के साथ सेक्सुअली कांटेक्ट में आ रहा है तो एक एनर्जी एक्सचेंज चलता है। ऐसे में बहुत चांसेस है कि किसी एक पर्सन के अंदर अगर एंटिटी अटैच है तो वो दूसरे इंसान को अपने ENTITIES ट्रांसफर कर ले। तो बहुत डिसर्नमेंट की ज़रूरत है, बहुत सोच समझ के सेक्सुअली कांटेक्ट करना है। अब सेक्सुअल एनर्जी एक बहुत ही पावरफुल एनर्जी होती है इस यूनिवर्स की, और इस एनर्जी को अगर हम रॉन्ग यूज़ करते हैं या मल्टीपल पार्टनर्स रखते हैं या इस तरह से इस एनर्जी को यूज़ करते हैं just for fun, just for enjoyment sexuality को देख रहे हैं, तो बहुत भारी पड़ सकती है ये सारी चीज़ें। इसलिए हम कलेक्टिव में भी देख सकते हैं बहुत सारे सैक्रल चाक्रा के ब्लॉकेजेस कलेक्टिव वाइब्रेशन में, एनर्जी स्टेट में भी हम देख सकते हैं, बिकॉज अब तक सेक्सुअल एनर्जी के पावर को अब तक बहुत कम लोगों ने पहचाना है और इस एनर्जी का रॉन्ग यूज अब तक होते आया था।
So sexual energy second favourite है नेगेटिव ENTITIES की। तो अगर फियर का स्टेट है या सेक्सुअल एनर्जी रॉन्ग वे में यूज़ की जा रही है तो ENTITIES अटैचमेंट का केस हो सकता है। अब दूसरा एक केस है जिसमें नेगेटिव एंटिटी अटैच होते हैं, अगर इस लाइफ में या पास्ट लाइफ में किसी ने कर्स कर लिया है या फैमिली को किसी ने कर्स कर लिया है, तो ये कर्सेस और वाव्स जो होते हैं, हम कुछ ऐसे प्रोमिसेस करते हैं जो लोगों से पूरा नहीं कर पाते हैं। कर्सेस, वाव्स, ये सारी चीज़ें हमारे सोल मेमोरी में अटैच हो जाती है और वही चीज़ें फिर कैरी होती जाती है life time after life time. तो अगर इस तरह के कर्सेस प्रीवियस लाइफ में आपके अटैच हो गए हैं या किसी ने कुछ फैमिली को कुछ एंसेस्टर डीएनए में ये चीज़ें चल रही है, कुछ कर्स मिल चुका है जिसे हम पितृदोष भी कहते हैं, तो अगर इस तरह की कोई कर्सेस आपके सोल मेमोरी में अटैच है या एनर्जी फील्ड में इस तरह की चीज़ें चल रही है, क्योंकि ENTITIES बहुत स्मार्ट होते हैं, अगर इस तरह की एनर्जी फील्ड चल रही है, इस तरह के एंसेस्टर कर्सेस चल रहे हैं, तो ENTITIES जनरली अटैच हो जाते हैं। और दूसरा एक्सट्रीम ग्रीफ का स्टेट जो होता है, डिप्रेशन का स्टेट या गिल्ट का, शेम का, लोनलीनेस, ये सब जो वाइब्रेशन स्टेट होते हैं जब हम गिल्ट में जा रहे हैं, शेम में जा रहे हैं, इनका बहुत लो फ्रीक्वेंसी होता है। आप कभी भी नोटिस करो, अगर आप बहुत लो फील कर रहे हो तो वो टाइम पर ही ज़्यादा एंटिटी अटैचमेंट के केसेस आते हैं। जब लाइफ में ऐसी कुछ सिचुएशन चल रही है, जब हम बहुत लो फील कर रहे हैं, वो टाइम पर ही एंटिटी अटैच करते हैं। जब भी आप हायर स्टेट में होते हो, जॉय में, पीस में, लव में, वो टाइम पर एंटिटी कभी आपको अटैच नहीं होंगे। तो जब भी लो वाइब्रेशन का स्टेट होता है वहाँ पर ही एंटिटी ज़्यादा अटैच होते हैं। स्पेशली जब कोई ड्रग्स ले रहे हैं, एडिक्शन पैटर्न में है, अल्कोहल एडिक्शन, ड्रग एडिक्शन, या कोई ऐसे ड्रग सब्सटेंस अपने अंदर लिया जा रहा है, या फार्मास्यूटिकल मेडिसिन की भी अगर हम बात करें जो बहुत बहुत ही लो वाइब्रेशन में लेकर जाते हैं। कई बार ऐसे होता है कि अनरिजॉल्व इमोशन जो हमारे अंदर चलते हैं वो भी हमें लो वाइब्रेशन स्टेट में लेकर जाते हैं। साइकोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट्स जो चलते हैं, कोई डिस्ट्रक्टिव रिलेशनशिप में आप रह रहे हो, बहुत ही टॉक्सिक रिलेशनशिप में आप रह रहे हो, तो ऐसे टाइम पर भी ENTITIES अटैच हो सकते हैं। या कोई एडिक्शन का पैटर्न आपका चल रहा है, कोई अल्कोहल एडिक्शन, ड्रग एडिक्शन, अब क्योंकि अगर एम्पैथ अपना ऑरा फील्ड को प्रोटेक्ट करना नहीं जानते हैं या उनका वीक ऑरा है या जेनेटिकली कुछ ऐसे इश्यूज चल रहे हैं उनके फैमिली लीनिएज में जिसकी वजह से वो वल्नरेबल हो सकते हैं एनर्जी अटैक्स के लिए। एनर्जी अटैक्स या एंटिटी अटैक या साइकिक अटैक कुछ भी हम बोल सकते हैं, क्योंकि जनरली जो स्पिरिचुअली ग्रो होते हैं उनको डार्क फोर्स ज़्यादा मैनिपुलेट करने की कोशिश करते हैं, जैसे वो फिर से फियर में आ जाए या फिर से एक कंफ्यूज स्टेट में चले जाए, एक लो वाइब्रेशन स्टेट में चले जाए और उनका spiritualgrowth का प्रोसेस और डिले हो जाए। तो ये वो रीज़न है जिसकी वजह से negative entities अटैच हो सकते हैं। अब हम ये देखेंगे कि negative entities कौन से कौन से टाइप्स के होते हैं।
जो पहला टाइप है एंटिटी का वो है earthboundspirits, या हम भूत प्रेत बोल सकते हैं, डिस्कार्नेट्स बोल सकते हैं इन्हें। ये वो स्पिरिट्स होते हैं जो फिजिकल बॉडी में नहीं होते हैं। इनका जब डेथ हो जाता है, इनको एक तरह से एक्सेप्टेंस नहीं रहता है डेथ के लिए, या कोई वॉयलेंट डेथ हो सकता है, अकाल मृत्यु हो सकती है, या सुसाइड का केस हो सकता है। ऐसे टाइम पर वो अपनी डेथ को बिलीव नहीं कर पाते हैं। तो बहुत चांसेस है कि ये स्पिरिट फॉर्म में हो जाते हैं और अपने फिजिकल फॉर्म की मेमोरी को लूज कर लेते हैं, तो भूत प्रेत बन के भटकते रहते हैं। तो ये जो बीइंग्स होते हैं इन्हें हम earthboundspirits बोलते हैं। इनको स्पिरिचुअल चीज़ों में नहीं बिलीव होता है। ये अक्सर लोगों को अटैच होते हैं और वहाँ से एनर्जी लेते हैं। तो ये लोगों के ऑरा में और लोगों के ऑरिक फील्ड में अटैच होते हैं और एनर्जी लेते हैं। earthboundspirit अगर ऐसे देखने जाए तो ऑलमोस्ट, अ, सभी के अंदर earthboundspirits ऑरा में अटैच होते हैं। 2 से लेके 25 डिस्कार्नेट्स उनके एनर्जी फील्ड में रहते हैं, लेकिन लोगों को इतनी अवेयरनेस नहीं रहती है इस चीज़ के लिए। तो earthboundspirit तभी ही अटैच होते हैं जब उनको ऐसा कोई एनर्जी मैच मिलता है, उनके जैसा कोई पर्सन दिखता है। अगर वो खुद समझो एडिक्शन में थे और वो एडिक्टिव पैटर्न्स में चलते जा रहे थे, वैसे ही एडिक्टिव पैटर्न वाला कोई पर्सन उनको मिल जाता है, वैसे ही एनर्जी स्टेट का उनका एनर्जी मैच पर्सन उनको मिल जाता है। या जब भी उनका डेथ हुआ रहता है वो टाइम पर वो बहुत ही शेम और गिल्ट वाले वाइब्रेशन स्टेट में थे, तो ऐसे कोई पर्सन उनको दिख जाता है जो बहुत ही शेम और गिल्ट वाले या ग्रीफ वाले स्टेट में है अपने लाइफ में, तो उस टाइम पर वो उनके ऑरा में अटैच हो जाते हैं। तो earthboundspirits फोर्थ डायमेंशन के बीइंग्स होते हैं जो प्लेन ऑफ ब्लिस से फिफ्थ डायमेंशन से पास नहीं हुए हैं और अब भी भटकते जा रहे हैं स्पिरिट फॉर्म में। दूसरे होते हैं डेमोनिक स्पिरिट्स या demons बोल सकते हैं, राक्षस बोल सकते हैं। ये जो स्पिरिट्स होते हैं इविल ENTITIES होते हैं। ये स्पिरिट बहुत ही इंटेलिजेंट होते हैं। ये अक्सर लोगों को पाथ से भटकाने के लिए, अ, काम करते हैं। जैसे स्पिरिचुअली कोई ग्रो करने की कोशिश कर रहा है अपने आप को, तो उनको पुश करेंगे, पाथ से भटका देंगे, नेगेटिविटी इस तरह से उनके अंदर डाल देंगे जैसे वो अपने रास्ते से हट जाए या रॉन्ग चॉइसेस ले ले वो अपने रास्ते में और, और कार्मिक साइकिल में उलझ जाए। और टेम्पटेशन में भी कई बार लेके जाते हैं। जैसे अगर कोई स्पिरिचुअली ग्रो करने की कोशिश कर रहा है तो उनको किसी तरह के टेम्पटेशन में या एडिक्टिव बिहेवियर्स में लेके जाएँगे, जैसे वो अपने आप को स्पिरिचुअली ग्रो नहीं कर पाए। अब जो दूसरे टाइप के एंटिटी होते हैं वो है इनक्यूबस एंड सुकुबस। ये मेल और फीमेल demons होते हैं। Incubus is male demon, succubus is female demon. अब ये जो टाइप के demons होते हैं ये अक्सर सेक्सुअल एनर्जी को फीड करते हैं। जो बीइंग्स होते हैं, आपने देखा होगा कुछ लोग सेक्सुअल एडिक्शंस में जाते हैं बार-बार या पोर्न एडिक्शन में जाते हैं, तो ये ENTITIES होते हैं जो उनको फीड कर रहे हैं, उनको पुश कर रहे हैं इस एडिक्शन में जाने के लिए। तो वो एक्सपीरियंस उनको कुछ टाइम के लिए एंजॉइंग लगता है, बट एक ड्रेन आ जाता है, एक एनर्जी उनका बहुत लो हो जाता है, ड्रेन हो जाता है।
तो टेम्पररी जो एक्सपीरियंस उनको एंजॉइंग लग रहा है, उन पे ये एंटिटी पुश कर रहे हैं उनको फीड करने के लिए। तो इनफैक्ट उनके लाइफ फोर्स को वो ट्रैप कर रहे हैं, उनकी सेक्सुअल एनर्जी को वो ट्रैप कर रहे हैं और उनकी सेक्सुअल एनर्जी को फीड करते जा रहे हैं। तो ये इनक्यूबस एंड सुकुबस मेल और फीमेल demons होते हैं, ये भी negativeenitities ही होते हैं। दूसरे होते हैं नेगेटिव ईटीज या negativealiens या नेगेटिव एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल बींग्स जो दूसरे प्लैनेट के होते हैं, वो प्लैनेट अर्थ पे आते हैं। तो जैसे पॉजिटिव स्टार सीड्स आए हैं, लाइट वर्कर्स आए हैं इस वक्त धरती पर, और वो नॉर्मल ह्यूमंस के जैसे ही होते हैं, बट उनके अंदर वो स्टार सीड होता है, उनका सोल उस तरह का होता है। वैसे ही negativeenitities भी होते हैं, negativealiens भी आए हैं इस वक्त, नेगेटिव स्टार सीड्स भी इस वक्त धरती पर आए हैं, बट वो अलग मकसद से आए हैं। वो इनफैक्ट जब पॉजिटिव स्टार सीड्स की हम बात करते हैं तो लाइट की ओर लेकर जाते हैं, लोगों को हेल्प करते हैं ग्रोथ के लिए। पर जो negativeenitities होते हैं, जैसे रेप्टिलियन रेसेस हम बोल रहे हैं, ऐसे बहुत सारे बींग्स भी एग्जिस्ट करते हैं जो दिखने में आपको नॉर्मल ह्यूमन बीइंग लगेंगे, बट वो एक्चुअल में है नेगेटिव स्टार सीड्स या रेप्टिलियन रेसेस से बिलोंग कर रहे हैं, उनका ओरिजिन वैसा है। तो ये इनफैक्ट इन्फ्लुएंस करते हैं। साइकिक अटैक का केस आप देख सकते हैं, एनर्जी वेम्पायर्स जो जनरली होते हैं, तो negativeenitities भी हो सकते हैं जो ह्यूमन बॉडी में आए हुए हैं इस वक्त। अब ऐसे भी कहा जाता है कि पाँच में से एक जन है जिसको सोल है, बाकी के जो एग्जिस्ट कर रहे हैं वो सिर्फ प्रोग्राम्स एग्जिस्ट कर रहे हैं इस मैट्रिक्स में। मतलब ये सोल लेस बींग्स है जो सिर्फ एग्जिस्ट कर रहे हैं, मतलब दे डोंट हैव एम्पैथी, उनका हार्ट चक्र कंप्लीटली ब्लॉक है और वो सोर्स से एकदम कट ऑफ है। अब जो दूसरे टाइप के बींग्स होते हैं वो है आर्कॉन्स। आर्कॉन्स पैरासिटिक ENTITIES होते हैं, इनका जनरली नाम लेना भी मैं पसंद नहीं करूंगी। इंटेलिजेंट बींग्स होते हैं, फर्स्ट डायमेंशन से लेके फोर्थ डायमेंशन तक एग्जिस्ट करते हैं। अक्सर जो हीलर्स होते हैं, जब भी अगर कोई सेशन कर रहे हैं या अगर ऑरा को रीड कर पा रहे हैं तो वो देख सकते हैं किस तरह के ऑरिक फील्ड में ये अटैच होते हैं लोगों के। ये स्नेक लाइक बींग्स होते हैं, लोगों के ऑरा में ब्लैक कलर के लीच के जैसे अटैच हो जाते हैं। ये अक्सर लोगों के माइंड पे इम्पैक्ट करते हैं और उनका जो लाइफ फोर्स है, प्राणा है, उनको इन्फेक्ट करने की कोशिश करते हैं। स्पेशली जो लाइट वर्कर्स है, एम्पैथिक बींग्स है, स्टार सीड्स है, उन पर आर्कॉन्स का अटैक देखा गया है। आसपास के ऐसे लोग आ जाएंगे उनके लाइफ में जो उनको ब्लेम करेंगे, उनको जज करेंगे, उनको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करते हैं, उनको पोजेस करने की कोशिश करते हैं। तो ये आर्कॉन्टिक पैरासाइटिक बींग्स होते हैं जो लोगों के फॉर्म में आते हैं। तो मेजॉरिटी जो लोग एग्जिस्ट करते हैं थर्ड डायमेंशनल अवेयरनेस में, वो आर्कॉन्टिक अटैक से गुजर रहे हैं। तो अगर कोई स्पिरिचुअली अपने आप को ग्रो करने की कोशिश कर रहे हैं तो ऐसे लोग उनको उनके रास्ते में मिल रहे हैं जो उनको ब्लेम कर रहे हैं, उनको जज कर रहे हैं, ब्लेम गेम चल रहा है, बार बार उस गेम में जा रहे हैं, या कोई पर्सन उनको मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है। तो ये जो अनरिजॉल्व इश्यूज हमारे अंदर भी स्टोर होते हैं, किसी पर्सन के फॉर्म में ट्रिगर होते हैं, या कई बार पेन बॉडी भी जो एक्टिवेट होती है, तो ये जो आर्कॉन्टिक पैरासिटिक बींग्स होते हैं ये इन सब एनर्जीज में फीड होते हैं।
इनको सक्सेस मिलता है जब आप अपने आप को डाउट करने लग जाओ या अपने लो सेल्फ वर्थ में चले जाओ, लैक ऑफ सेल्फ लव के स्पेस में चले जाओ। तो ये इनका एजेंडा होता है कि आप जैसे अपने आप को डाउट करने लग जाओ, आप इजीली मैनिपुलेट हो जाओ, अपने रास्ते से भटक जाओ। तो ये सब जो पैरासिटिक बींग्स होते हैं ये इस तरह का काम करते हैं, spiritualgrowth में रोकने का काम करते हैं। आपने अक्सर अभी परियों की कहानी सुनी होगी, जैसे अच्छे वाली परियां होती है जो हमें मदद करती है, वैसे बुरी वाली परियां भी होती है। अक्सर जो ब्लैक मैजिक प्रैक्टिस कर रहे हैं, ब्लैक तंत्र प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो इस तरह से बुरी वाली परियों के साथ कनेक्शन जोड़ते हैं और बुरे काम उनसे करवाते हैं। तो ये जो परियां होती है जो डार्क काम करती है वो भी नेगेटिव एंटिटी का ही टाइप है एक। तो ये सब वो रीजन होता है जिसमें हमें अवेयरनेस जरूरी है और साथ ही हम फिर डिसर्न भी कर पाते हैं। अगर किसी भी फॉर्म में ये नेगेटिव अटैचमेंट है या नेगेटिव एंटिटी अटैक कर रहे हैं तो हमें तुरंत अपने वाइब्रेशन को रेज करने की कोशिश करनी है और इन चीज़ों से अपने आप को ऊपर उठा देना है। मैं कोशिश करके और टिप्स और, अ, वीडियो के थ्रू आपके साथ शेयर करते रहूंगी कि किस तरह से हम इस साइकिक अटैक्स या एंटिटी अटैक से बच सकते हैं। So thank you everyone, thanks for watching, नमस्ते।